2024-2025 का आज तेलंगाना की विधानसभा में बजट पेश किया गया। तेलंगाना में तो बजट है ही नहीं, लेकिन कांग्रेसी मुख्यमंत्री सिर्फ किताब में और तेलंगाना की जनता को बेवकूफ बनाने के लिए उन्होंने बजट पेश किया गया। क्योंकि जो एक्स मुख्यमंत्री थे केसीआर साहब, उन्होंने तेलंगाना को कर्जे में डुबो दिया। छह लाख इकहत्तर हजार करोड़ का आज तेलंगाना की जनता पर कर्जा है। इतना कर्जा है और मुख्यमंत्री revanth reddy जो कि Congress के मुख्यमंत्री है, मुसलमानों को स्पेशली स्पेशल बजट लगाते हैं उनको खुश करने के लिए। तीन हजार तीन करोड़ रुपए मुसलमानों के लिए स्पेशली, और जैसे रमजान के लिए थर्टी थ्री करोड़ थ्री करोड़ खर्च करेंगे, और हज यात्रा के लिए चार करोड़ लगभग चालीस लाख के ऊपर खर्च करेंगे, और जो कि एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे सऊदी में हो, ईरान में हो और रशिया में हो, वहां पर बैंड एक ऑर्गेनाइजेशन है तबलीगी जमात। उस तबलीगी जमात को ये Congress की सरकार ने दो करोड़ पचास लाख रुपए दिए कि भाई आप लोग वहां करो, कार्यक्रम करो और बड़ा मजबूत करो, मुसलमानों के संगठन को और मजबूत करो। तो हमारे revanth reddy जी, ये, ये वही तबलीगी जमात है जो कोरोना के समय पर कोरोना फैलाने का काम कर रही थी। ये एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, ना कि गवर्नमेंट से संबंधित। मैं revanth reddy को पूछना चाहता हूं, जब आप तबलीगी जमात को फंड दे सकते हैं तो विश्व हिंदू परिषद को भी फंड थोड़ा रिलीज कीजिए, बजरंग दल को थोड़ा फंड रिलीज कीजिए, या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को फंड रिलीज कीजिए। किसके बाप का फंड समझ के आप लोगों ने <clears throat> ये तबलीगी जमात को फंड दिया है? मैं आज मुख्यमंत्री केसीआर और revanth reddy को पूछना चाहता हूं, अगर इतना ही आपको मुसलमानों पे प्यार है तो क्या हिंदुओं का क्या वोट आपको नहीं मिला? क्या आप सिर्फ मुसलमानों के वोट पे क्या मुख्यमंत्री बन गए? आज इंडोमेंट डिपार्टमेंट आप लगाते हैं, मंदिरों से करोड़ रुपए की प्रॉफिट सरकार को होती है, लेकिन आज भी मंदिर जर्जर अवस्था में है। रिटर्न कोई भी डेवलपमेंट के लिए आप मंदिर को फंड नहीं लगाते। क्या किसी मस्जिद से क्या सरकार को कोई फायदा है, या किसी मदरसा से सरकार को क्या फायदा है, या तबलीगी जमात जैसे किसी संस्था से क्या सरकार को फायदा है? यहां पर तो सिर्फ आउटगोइंग है, इनकमिंग जीरो है। वही हिंदू मंदिरों से आपको इनकमिंग है, लेकिन सरकार से कोई आउटगोइंग नहीं है। ये आज तेलंगाना की परिस्थिति है। मुख्यमंत्री जी, आपने जो तीन हजार तीन करोड़ जो मुस्लिम्स के लिए जो लगाया है उनके डेवलपमेंट के लिए, ये निर्णय आपको वापस लेना पड़ेगा, क्योंकि बजट एक समान होना चाहिए। सभी धर्मों को, सभी समाजों को एक समान आप बजट सोच समझ के डिक्लेयर करना चाहिए और हम इसके खिलाफ हैं।